हेलो फ्रेंड, नमस्कार। कुकिंग से संबंधित आज हम कुछ आपको किचन टिप्स देंगे जिसमें घर के बचे हुए सामान या वेस्ट पड़े सामान को कैसे ठीक करके फिर उनका रीयूज़ किया जाए और फ्रेश अच्छी सी रेसिपी बनाकर खाया जाए और किन चीज़ों को मिलाया जाए तो रेसिपीज़ हमारी एकदम टेस्टी बने और आपको बिल्कुल ना पता चले कि ये बासी चीज़ों से बन, मिलकर बनी है या घर के थोड़े बचे कुछ सामान से। चलिए, पहली हमारी किचन टिप्स है फ्रेंड, तेल को लेकर। छन्नी से आप जब छानें तो बचे हुए तेल जैसे पकोड़े वगैरह यू बना गए हैं या पूड़ी, तो उस तरह के तेल का हम कैसे रीयूज़ करें फ्रेंड्स। इसके लिए ये छन्नी लिया है जिसमें छन्नी ऐसी है प्लास्टिक की, तेल ठंडा हो चुका है और अगर गर्म रहे तो आप गर्म तेल को मत क्लीन करिए फ्रेंड्स, जब तेल ठंडा हो जाए तभी। ये प्लास्टिक की छन्नी है, नीचे कीप है, तो आसानी से आप इसे डायरेक्ट बोतल में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पर इसके लिए मैं एक स्टील की टिफ़िन रखती हूँ जिसमें अपने बचे तेल रखती हूँ जी, फिर उसका रीयूज़ कर सकूँ। तो इस तरह से पकौड़ी और हम कोई भी रेसिपी बनाते हैं तलने वाले, मैंने पकौड़ी और पूड़ी दोनों बनाया था। तो देखिए ये बाजरे वाली पूड़ी बनाए थे तो उसके बाद हमारा तेल काफ़ी बेकार बचा है, तो मैं इसका रीयूज़ करूँगी फ्रेंड्स। अब मैं इसके लिए कढ़ाई को क्लीन करने के लिए स्पैटुला जो यूज़ कर रही हूँ वो हमारा है थोड़ा सा सॉफ्ट, जिससे हम आसानी से तेल निकाल सकें और इससे हम अपने तेल को दबा दबा कर क्लीन भी कर लेंगे। ये बहुत इजी रहता है। अगर लकड़ी और स्टील के आप यूज़ करेंगे तो उतने अच्छे से आप इसके तेल को हमारी कढ़ाई से बाहर नहीं निकाल पाएंगे। अब कटोरी में जो तेल निकल गया है उसे हम ढककर रख लेंगे और चाहेंगे तो जब सब्जी बनाना हो, पराठा बनाना हो, तब इसका रीयूज़ कर सकें। जब भी आप तलते समय तेल डालिए तो भर के कढ़ाई मत डालिए, थोड़ा सा ही तेल डालिए ताकि जितना यूज़ हो सके तो यूज़ हो जाए, उसके बाद बाकी थोड़ा तेल बचे। और अब मैं पहले इसी तेल का यूज़ करूँगी कोई भी नई रेसिपी बनाने के लिए। देखिए कॉटन का कपड़ा है तो ये कॉटन का कपड़ा दुपट्टे का था, तो अब इससे तेल निकाल लिए, कितनी गंदगी बाहर आई है। और इस जूठे तेल को पूरे डिब्बे में नहीं रखिएगा क्योंकि जिससे हमारा बाकी तेल भी जूठा हो जाए। अब इस कपड़े को हम फेंक देंगे। इस तरह से जब भी दुपट्टे के कपड़े आप फाड़ें तो उनके टुकड़े निकाल कर रख लें ताकि इस तरह के काम में आपका रीयूज़ हो सकेगा दुपट्टे का कपड़ा। तेल छानने में काफ़ी अच्छा हो। फ्रेंड, लहसुन, अदरक और मिर्च का पेस्ट इस तरह से ड्राई पाउडर बना लीजिए। इससे आप चटनी भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। थोड़ा सा कच्चा तेल डाल के सरसों का पानी और थोड़ी सी खटाई। है ना मज़ेदार सी टिप्स। अगली टिप्स है फ्रेंड, जो बचा हुआ तेल है उसे थोड़ा सा हमने कढ़ाई में डाल दिया। कढ़ाई क्लीन नहीं की है, देखिए सेम वही कढ़ाई है। तो हम बासी बचे चावल से फ्राइड राइस बनाएँगे, वो भी नए तरीके का फ्राइड राइस। देखिए कैसे, पहले हमने थोड़े से लौंग डाल दिए और थोड़ा सिनेमन स्टिक्स। अब इसमें जीरा की जगह हमने सौंफ डाला है और फिर इसके बाद लहसुन, अदरक और मिर्च का पेस्ट डाला है। इसमें हरे लहसुन का यूज़ हुआ है, अगर हरे लहसुन ना हो तो कलिया डाल दीजिए। फिर एक प्याज, इस प्याज को डाल के हम अच्छे से भूनेंगे फ्रेंड्स। इसे भूनते समय आप जो भी मसाला यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। प्याज में थोड़ा सा जब हम नमक डाल देंगे तो प्याज अच्छे से गल जाएगी। इसमें थोड़े लहस सॉरी हम थोड़ा सा इसके अंदर काजू डालेंगे, जिससे हमारे जो चावल है उसका फ्रेश एकदम अच्छा स्वाद आए, यानी आपको लगे पुलाव जैसा। तो आधा कर ले रहे हैं काजू के दो टुकड़े बीच से करके सारे काजू हम डाल देंगे। फिर इसी तरह से चला लेंगे। और चलाने के बाद हमारे पास चटनी बची हुई है, ये पीनट चटनी है फ्रेंड। अगर आपके पास ग्रीन चटनी हो तो ग्रीन चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं या कोकोनट की चटनी, जिससे ये चावल बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। थोड़ी सी चटनी थी तो इसका भी यूज़ मैंने कर लिया। ये टमाटर और पीनट की चटनी है, हरी मिर्च लहसुन के साथ। और ये गरम मसाला मैंने घर में तैयार किया था, इसकी रेसिपी भी मैंने दिया है एक टिप एंड ट्रिक्स में, आप वहाँ से देख लीजिएगा फ्रेंड्स, इसकी लिंक मैं दे दूँगी। और आज चिली फ्लेक्स जो फ्रेश इस महीने मैंने बनाया है उस उसका भी लिंक मैं आपको दे दूँगी। देखिए कितना कलर्ड है एकदम और बहुत फ्रेश बनकर ये चिली फ्लेक्स तैयार हुआ। आसानी से आप घर में मिर्च को सुख धुलकर सुखाकर अच्छे से बना सकते हैं। है ना मज़ेदार सी टिप्स। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं छोटी-छोटी जिनका आप बना के अपना पैसा बचा। थोड़ा सा कसूरी मेथी का पाउडर जो घर में बनाया है और थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा हमने इसमें डाला है धनिया पाउडर और नमक डाल के इन चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। और जब तक ये सॉफ्ट हो रहे हैं फ्रेंड्स या अच्छे से भुन रहे हैं, भुनने के बाद आपको इसमें पानी डालना पड़ेगा। जब थोड़ा सा पानी अगर आप डाल देंगे तब ये बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। इसके लिए हम थोड़ी मटर पहले डाल के मटर को अच्छे से भून लें। यानी बॉयल्ड मटर है तो आपको भूनने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर हमारे पास ये कच्ची मटर थी बची हुई तो इसका यूज़ मैं कर रही हूँ। आपके पास गाजर हो और टमाटर हो, जो भी चीज़ें आपके पास सब्जियां बची हैं, चुकंदर हैं, पत्ता गोभी हैं, वो चीज़ों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ये नॉर्मल चावल है, दाल चावल मैंने बनाया था, छोटे वाले चावल हैं, बासमती नहीं है। अगर बासमती राइस हो तो वो भी डाल सकते हैं, या आपके पास अगर बॉयल्ड राइस हैं वो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड। और इस तरह से हम जब तैयार कर लेंगे तो कटोरी में थोड़ी सी चटनी लगी है, इसी कटोरी में हम पानी डाल देंगे ताकि हमारी चटनी जो है वो भी इसी सब्ज़ी में तुरंत आ जाए और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। इस तरह से आप चाहें तो सब्ज़ी चावल भी खा सकते हैं, पर इसके बजाय इसे और टेस्टी बनाने के लिए पहले हम सारी चीज़ों को पकने देंगे। उसके बाद धीमे धीमे ऊपर से हम चावल डालेंगे। चावल डालते जाएंगे और फिर उसे मिला लेंगे। मिलाने के बाद फिर चावल डालेंगे। एक बार में ही आप पूरे चावल मत डालिएगा, बंचेस में उसे डालिएगा ताकि मिलाना आसान रहे। हमने जो थोड़ा सा पानी डाला था इसके कारण चावल जो है हमारे बहुत फ्रेश और टेस्टी बनकर तैयार होंगे। अगर आप बिना पानी के इसे बनाएंगे तो वो इतना टेस्टी नहीं होगा, ना ही लगेगा कि बॉयल्ड यानी फ्रेश बना हुआ। थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च जो इसके कलर को और इन्हेंस कर देगा और टेस्ट को भी। इस तरह से सारी चीज़ों को आप मिक्स कर दीजिए। फिर ऊपर से जो बचे आपके चावल हैं उन्हें भी डाल दीजिए और चला लीजिए। चलाने के बाद थोड़ा सा टेम्परेचर हाई कर दीजिए ताकि आपके चावल गर्म हो जाए। जब ये चावल गर्म हो जाए तब आप फिर इन्हें ढक दीजिए और ढककर छोड़ दीजिए। थोड़ी देर ढक देंगे तो ये बहुत अच्छे से, एकदम अच्छे से स्टीम हो जाएंगे और एकदम फ्रेश चावल आपके ये लगेंगे। देखिए स्टीम हो गए। अब चावल कितने खिले खिले हैं, है ना मज़ेदार सी टिप्स। कौन कह सकता है कि ये बासी चावल का बना हुआ पुलाव है। लग रहा है ना एकदम फ्रेश। अगर आपके पास बड़ी हैं, सोयाबीन बड़ियाँ, उनका भी यूज़ आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। मट्ठा मैंने लिया है, मट्ठा मेरे पास था, थोड़ा खट्टा हो गया है क्योंकि मक्खन निकाले थे तो। तब इसे फ्रेश बनाने के लिए और थोड़ा सा क्रीमी और ज़्यादा क्रीमी बनाने के लिए हमने एक बड़े चम्मच इसमें मलाई डाल दी। फ्रेश मलाई डालिएगा तो बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। फिर इसे फेंट लीजिए। दही हो तो दही भी आप डाल सकते हैं, अगर खट्टी दही हो तो इसके अंदर आप थोड़ी मलाई डाल देंगे तो ये काफ़ी क्रीमी और टेस्टी बनकर तैयार होगी। अब इसमें फिर से हम लहसुन अदरक वाला पेस्ट डाल देंगे और उसके बाद इसके अंदर थोड़ी सी हींग डालेंगे। अगर आप चीनी डालना चाहते हैं तो चीनी डाल दीजिए, चाट मसाला डाल दीजिए तो खट्टा मीठा बनकर तैयार होगा। पर थोड़ा हम चीनी अवॉइड करते हैं तो मैंने नहीं डाला है। वैसे आप डालेंगे तो इसका स्वाद और ज़्यादा अच्छा होगा। फिर आप थोड़ा सा इसमें चिली फ्लेक्स डाल दीजिए। वैसे तो लहसुन अदरक और जिंजर का पेस्ट हमने डाला ही था, थोड़ा सा कलर के लिए कश्मीरी मिर्च और ये टमाटो सॉस है, थोड़ा सा पानी डाल के डाल दिया जिससे इसमें थोड़ी सी खट्टा मीठा स्वाद और आ जाएगा। अब फिर इसके अंदर हम डायरेक्ट बूंदी डाल के मिलाएंगे। तो हमें थोड़ा मट्ठे को पतला कर लेना था, वैसे पतला मट्ठा तो था ही। और जब मिला देंगे, थोड़ी देर छोड़ देंगे तो ये बहुत ही टेस्टी सा हमारा रायता बनकर तैयार होगा। आप चाहें तो इसमें धनिया डाल सकते हैं फ्रेंड्स, धनिया नहीं थी और रात का समय था तो मैं बगीचे से भी नहीं ले सकती हूँ। अब इसमें कसूरी मेथी डाल दी हूँ अपने बगीचे की और इसे मिक्स कर दी। ये टेस्टी सा पुलाव और रायता बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार है। बच्चे चीज़ों से बना हुआ है, कोई नहीं जान पाएगा फ्रेंड्स। आप जिसे भी खिलाएंगे और ख़ुद भी खाएंगे और बच्चों को खिलाएंगे तो आपके बच्चे एकदम खाकर खुश हो जाएंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें मन नहीं करता बनाने का और खाने का मन बहुत करता है, पर हम इस तरह की चीज़ें बनाकर खाएं तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। अगर हमको हमारा वीडियो ज़रा सा भी पसंद आता है तो फ्रेंड्स ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों को भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। और हमारी बताई गई टिप एंड ट्रिक्स एक बार फॉलो करके तो देखिए आपको कितना मज़ा आता है और बहुत सारे पैसे आप बचा सकते हैं। नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक्स के साथ हम फिर मिलते हैं। Thank you friends, thanks for watching.